नमस्कार मित्रों, हिंदी की खूबसूरत और मनोहारी कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। आज सुनिए पेशे से मशहूर डॉक्टर लेकिन दिल से लेखिका डॉक्टर संगीता झा की लिखी हुई कहानी गलतफहमी। तो शुरू करें कहानी। सचमुच गलतफहमी ही तो थी, पता नहीं किसे, उन्हें या हमें। हम तो हम थे। बरसों बाद मिली तीन सहेलियां जिनके ज़्यादातर सपने टूटे थे, या कहिए अपने सपनों की दुनिया में घुस ही नहीं पाए थे। तीनों ने एक दिन एक दूसरे के फ़ोन खटखटाए। सुमी, हाय कुकी, कैसी है, क्या हाल चाल? कुकी, कुत्ती, कमीनी, साली, चालबाज, बोल इतने दिनों बाद क्यों मेरी याद आई? कभी सोचा ही नहीं था कि मेरी सुमी इतनी बदल जाएगी। जा, मैं बात नहीं करती। सुमी, बात तो तू करेगी कुत्ती, तूने जैसे बड़े फ़ोन घुमाए। बात करती है साली। मुझे बाद में पता चला तू तो सो कॉल्ड अपने पति के साथ एक एलिट क्लास की शादी में मेरे शहर आई थी। हाँ बाबा, तू ठहरी पेज थ्री और हम गंवार, हमारा तुम्हारा तो कोई मेल ही नहीं है। उसकी बात को वहीं काटते हुए कुकी, बिल्कुल चुप चुप पगली, बिल्कुल नहीं बदली। मैंने तो सोचा था नानी बनकर मेरी सुमी अब मिसेस सुमिता बन गई होगी। सुमी, चुप चुप, पहले मेरी बात सुन। गिले शिकवे थूक, मैं एक धांसू प्रोग्राम बना रही हूँ। सीमा के बेटे की शादी ताज बंगाल कलकत्ता में हो रही है। तुझे भी फ़ोन करेगी। मैंने नीलू से बात की है, वो भी दुर्गापुर से पहुँच जाएगी। फिर तो वो है, मैं हूँ और तू, फिर समा रंगीन। सीमा तो शादी में रहेगी, अपन मिलकर हॉस्टल की पुरानी यादें ताज़ा करेंगे। अम्मा, सासू माँ, श्रीमती का लबादा उतार धमाल करेंगे। दिल बल्लियों उछलने लगा बरसों बाद, और झट उस बीस तारीख की तैयारियां शुरू हो गईं। बाल रंग कर और फेशियल ने उम्र को उठा पटका। घर पर सब हैरान कि ये क्या हो रहा है। पति देव ने छेड़ा, इतना सजने संवरने की क्या ज़रूरत है, आप तो ऐसी ही बड़ी खूबसूरत हैं। हाँ, कुछ कर सकती हो तो अपना कमर से बना कमरा यहाँ छोड़ जाओ। दिल किया एक ऐसा घूंसा मारूं, बड़े आए हैं, इनसे तो मेरी कोई खुशी बर्दाश्त ही नहीं होती। मुझे क्या करना है, शायद क्लास के कोई लड़के भी आए, सजना तो बनता है, उन्हें भी तो पता चले क्या खोया है उन्होंने। अकेले अपने से भी बरसों बाद बात की। इंतज़ार कब ख़त्म हुआ पता ही नहीं चला। इतनी तैयारी तो अपनी शादी से पहले भी नहीं की थी। चेन्नई से कलकत्ता की फ़्लाइट पकड़ी। एयरपोर्ट पर ही सुमी थी अपनी केतकी को लेने के लिए, जबकि सीमा बाकी लोगों को ले होटल के लिए निकल चुकी थी। कुकी के लिए पति ने एक गाड़ी का इंतज़ाम करवाया था अपने एक दोस्त के ज़रिए। काफ़ी देर तक एक दूसरे को गले से लगाए रखी, फिर हमेशा की तरह सुमी ने दूर किया। स्टूपिड, दूसरे शहर में आया, कुछ तो तमीज़ रख, लोग हमें गे ना सोच लें।
उसके बाद बड़ी शरारत से सुमी ने कुकी की पूरी बॉडी का मुआयना किया और फिर छक्का मारा। अभी भी कसम से ऐसी धरी है, कोई भी देख के लार टपकाने लगेगा। उसके बाद होंठों का पाउट बना चूमने का इशारा किया। यूं तो कुकी भी कोई कम नहीं थी, लेकिन बरसों बाद अपने ऐसे डिस्क्रिप्शन ने कुकी को शर्म से लाल कर दिया। तभी नीलू का फ़ोन कुकी के फ़ोन पर आया। सारी बारात होटल पर आ गई है और ये सुमी तुझसे इश्क लड़ाने रुक गई। तुम लोगों का लाड़ प्यार ख़त्म हो गया हो तो जल्दी होटल पहुंचो। एक साथ चेक इन करेंगे, पास पास के कमरे लेंगे। सुमी बोली, ये साली नीलू होगी, जल रही होगी। तू ही बोलती है नीलू बहुत प्यारी है, वेरी सेंसिबल, देख वहाँ बेचैन हुई जा रही है। अब तक तो दो सहेलियों के मिलन को कार ड्राइवर भी देख रहा था। मैडम जल्दी चलिए, पीछे टैक्सी वाले हॉर्न बजा रहे हैं। उसने भी ऐसा नज़ारा पहले कभी नहीं देखा था। कार में बैठने के बाद शुरू हुए संवाद, कितनी कही अनकही बातें आपस में शेयर की और डिसाइड किया इन तीन दिनों को जीवन की बेहतर यादगार दिन बना देंगे। जैसे ही होटल पहुँचे, नीलू के साथ भी गले मिलने की प्रक्रिया हुई। ये तीनों तो भूल ही गए कि ये सीमा और नरेश के बेटे की शादी में आए हैं। लगा ही नहीं कि ये बरसों बाद मिली हैं, बल्कि लगा अभी भी वही हॉस्टल वाली लाइफ दोबारा मिली है। उनका कूदना देख सीमा के साथ आए उसके रिश्तेदार हैरान थे। इस दौरान कितने बॉलीवुड गाने आए, कितनी पिक्चरें आईं, कितना कुछ हुआ जो सबने अपने अपने शहरों में अलग अलग लोगों के साथ जिया, जो सारी चीज़ें ये लोग कभी एक साथ जिया करते थे। उन दिनों हीरो पिक्चर देखकर सारी सहेलियां रात भर नहीं सोईं और तो और हफ्तों वो इनके दिलो दिमाग में छाया रहा। ठीक उन्हीं दिनों की तरह सुमी ने कुकी को देखा और कहा, बाप रे नीलू, कुकी की आंखें तो देख, तेरे को नहीं लगता जैसे कजरारे कजरारे गाना इसकी आंखों के लिए ही बना है? और वो कुकी की कमर पकड़कर वहीं नाचने लगी। लोग दोनों को आश्चर्य से देखने लगे। नीलू बोली, बस सुमी, अब बस, सब तुम लोगों को देख रहे हैं, प्लीज़ पहले हम चेक इन कर लेते हैं, बाकी बातें कमरे में। तीनों के लिए दो जुड़े कमरों का इंतज़ाम सीमा ने पहले से ही किया था। नरेश और सुमी बिजनेस पार्टनर थे, इससे उनका आना तो ज़रूरी था और उसने कुकी और नीलू को भी आने के लिए राज़ी कर लिया था। सुमी और नीलू तो नानी बन चुकी थीं, लेकिन अभी कुकी के बेटे की शादी नहीं हुई थी। लेकिन यहाँ तो तीनों का ये हाल था मानो अभी अभी जवान हुए हों। इनकी मस्ती का सीमा और नरेश के रिश्तेदार भी बड़ा मज़ा ले रहे थे। कुकी और सुमी नरेश की बहनों के पास गए और ज़ोर ज़ोर से नरेश का हाथ पकड़कर गाने लगे, ले जाएंगे ले जाएंगे तुम्हारे भाई को हम ले जाएंगे, रह जाएंगे रह जाएंगे लड़की वाले देखते रह जाएंगे। बहनों ने भी नहले पे दहला मारा, ले जाओ ले जाओ और अपनी सहेली की मार खाओ, हमने तो अपना प्यारा भाई कब का दूसरों के हवाले कर दिया है।
सीमा बेचारी को तो होश ही नहीं था। बेटे की शादी जो थी, वो सबका रूम अलॉट कराने में लगी थी, लेकिन नरेश बीच बीच में चुटकी ज़रूर ले रहा था। तीनों अपने अपने कमरे में गए। कमरे में फ्रेश होने के बाद सबको लंच के लिए नीचे हॉल में जाना था। वहाँ लड़की के माँ बाप और कुछ रिश्तेदार सारे लोगों से मिलने आए। नरेश तो पूरा मूड में था। उसने सीमा के पांचों भाइयों का परिचय लड़की वालों से डी गैंग के रूप में कराया, जैसे D one, D two, D three, D four और डी फाइव। यहाँ डी मतलब देवता था, क्योंकि सीमा हमेशा कहती थी कि मेरे भाई देवता जैसे हैं। सीमा ने एक बार अपनी बहन के लिए कहा, ये मुझे जान से प्यारी है। बस फिर क्या था, नरेश ने तो उसका नामकरण जे एस पी बी मतलब जान से प्यारी बहन कर दिया। सीमा उसकी डब्ल्यू मतलब वाइफ और हम तीनों डब्ल्यू बाई टू मतलब हाफ वाइफ यानी साली आधी घरवाली थे। सीमा के भाई भाभी भी अपने इस नामकरण से बड़े खुश थे। लड़की वाले भी इस हंसी मजाक में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे थे। लेकिन ये तीनों सहेलियां अपनी ही दुनिया में थीं और इनकी मस्ती भी चरम सीमा पर पहुंच चुकी थी। लंच के बाद तीनों कमरे में पहुंचे। तभी एक शैतान सोच ने जन्म लिया कि क्यों ना यहाँ के रेड लाइट एरिया सोनागाछी चला जाए। सुमी ने काफ़ी रिसर्च कर रखी थी कि पास में शोभा बाजार और हाथी बागान मार्केट है। गाड़ी तो पास थी ही। खूब सजे होंठों पे लाली गालों पर रूस आई लाइनर मस्कारा लगाकर तीनों बहुत कार्टून लग रही थीं। कपड़े बदल कुकी और सुमी ने रानी पिंक कलर की साड़ी पहनी, नीलू ने डार्क ब्लू पहन ली। तीनों ने बालों को पीछे ले एक दूसरे का तिरछा जूड़ा बनाया, जैसा ये फिल्मों में देखा करते थे। पहले तो तीनों एक दूसरे को देख बहुत हंसे, फिर नीचे कार के पास जा पहुंचे। सुमी बोली, ड्राइवर सोनागाछी चलो। ड्राइवर अवाक रह गया, मैडम आप लोग सोनागाछी? की सुनছি बाबा आमी, भद्रो लोगेरा सोनागाछी जाबे आमियो कोनो दिन जाइनी, नतून गोंडोगल की कोरबो बूझते पारছি ना। अर्थात मैं क्या सुन रहा हूँ, अच्छे लोग सोनागाछी नहीं जाते, मैं भी कभी गया नहीं, अब नया तमाशा क्या करूँ समझ नहीं पा रहा हूँ। कुकी बंगला समझती थी। ड्राइवर की बात सुनकर ठहाके मारकर हंसने लगी। उसने भी नहले पर दहला मारा कि भाबछिस आमरा केनो जाছি, आमरा रिसीरच कोছি उंदेर लाइफ कोमोन आछे और केमोन थाके। अर्थात तुमने क्या सोचा, हम लोग उनके जीवन पर रिसर्च कर रहे हैं कि वो कैसे रहते हैं। वो बेचारा इन सजी धजी औरतों को मुंह खोले देखता रहा। ठीक है, चालो जिधर चलना है चालो, आप लोग तो बड़ा लोग, मेरा क्या बिसात जो आप लोगों को समझाएगा। ड्राइवर धीरे से बोला। बस फिर क्या था, हम लोग अपनी मंजिल की ओर गाते गाते निकल पड़े।
जिंदगी एक सफ़र है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना। सचमुच कल तो इसका इल्म भी नहीं था कि आज सोनागाछी की रंगीन दुनिया की सैर की जाएगी। रास्ते से गुलाब के लाल फूल खरीदे और उन्हें बड़े यत्न से बालों में लगाया। सचमुच कुकी और सुमी तो धनाढ्य कॉलगर्ल लग रही थीं, लेकिन बेचारी नीलू अपनी पतली कमर की वजह से अलग ज़रूर लग रही थी, पर एकदम गाछी वाली नहीं लग रही थी। कुकी को छोड़कर दोनों डर भी रहे थे। सुमी बोली, ये साली बिल्कुल ही नहीं बदली, इसकी आंखों से भी इसकी शरारत झलकती है, पता नहीं राहुल जीजू इसे कैसे झेलते हैं। कुकी बोली, और हाँ, ये तो दूध से धुली मेम है, विष्णु सर से पूछो अपनी लक्ष्मी की कैसे पूजा करते हैं। याद है कॉलेज में भी ये ऐसी मस्ती करती थी और बाद में ऐसा चोला पहन लेती थी मानो शांति की देवी हो। बड़ी आई मुझ पर कमेंट करने वाली। नीलू बोली, चुप, बिल्कुल चुप, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, हम अपने एडवेंचर पर निकले हैं जो कभी किया नहीं था, हम तीनों के लिए नया और अपनी तरह का अनोखा है। ड्राइवर विश्वजीत सोच रहा था कि पैसे वालों की ज़िंदगी भी क्या ज़िंदगी है। साला जिस जगह लेडीज़ मजबूरी में पेट भरने के लिए जाता है, ये लोग मस्ती के लिए जाता है। तीनों दोस्तों ने पुरानी कई बातों की जुगाली की। नरेश उनका क्लासमेट था और अब सीमा का पति और सुमी का एक अच्छा दोस्त। विष्णु सर कॉलेज में सबके सीनियर थे, इससे सुमी और सीमा को कॉलेज के समय के लड़कों के काफ़ी राज मालूम थे, जो आम तौर पर लड़कियों तक नहीं पहुंचते थे। आज बातों ही बातों में सब राज खुल रहे थे। बाप रे, कुकी और नीलू तो शायद दूसरी दुनिया की बातें सुन रहे थे। उनके हीरो और रेड लाइट एरिया सचमुच दिल को दुखाने जैसी बातें थीं। चाह कर भी उस जमाने में कई कारणों से दिल को समझाना पड़ा। बॉयज़ हॉस्टल की ऐसी दास्तान, डर लगने लगा कि साथ पढ़ने वाले जिनके साथ कई सपनों को जिया, ऐसे हैवान। सुमी बोली, don't be judgmental, it's common और demand of age, don't think our husbands are देवता, कौन हमें बताएगा। जीवन अब से तब में झूलने लगा। नीलू और कुकी तो सारी शैतानी भूल अपने अपने क्रश की कल्पना में डूब गए। क्या वो भी? छी छी, ना ना, ये तो हो ही नहीं सकता। बातों बातों में हाथी बागान मार्केट आ गया। ड्राइवर ने फिर चेताया, मेम साहब लोग आमी बोले दीछी, किंतु वोट भालो एरिया ना, ऋषक अपना देर अभी टाइम है, वापस जाएगा तो चालो। अर्थात मेम साहब वो अच्छी जगह नहीं है, मैं आपको आगाह कर रहा हूँ, आपकी जवाबदारी अभी भी समय है, वापस चलिए। कुकी और नीलू ने सोचा अच्छा यही है कि वापस चलें। पर तभी पता नहीं कैसे एक विचित्र घटना घट गई जो हमेशा कुकी के साथ होती है। हाथी बागान बाजार में एक नकली बालों की दुकान थी। कुकी ने जिद की उसे हेयर एक्सटेंशन मतलब नकली बाल लेने हैं। सुमी चिल्लाई, अब ये क्या पागलपन, सोनागाछी में ही रहना है क्या? ये उल्टी सीधी चाह क्यों? वो बाल कहाँ लगाएगी?
फिर तीनों उस विग वाली दुकान में गए। कुकी ने सारे विग पहनकर दिखाए। सुमी और नीलू तो पेट पकड़ पकड़ कर हंसने लगे। उनकी नज़रों में वो कभी फिल्मों की वैम्प और कभी विग में एक्स्ट्रा कैबरे डांसर दिख रही थी। जब कुकी को मिरर दिखाया तो खुद को भी देखकर वो पेट पकड़ पकड़ कर हंसने लगी। सचमुच ये अजब गजब नज़ारा था। दुकानदार भी इस अजब गजब तिकड़ी को देखकर हैरान था। कितना भी छुपाओ, उम्र तो झलकती ही थी। उस पर ये मेकअप, लाल गुलाब और स्टाइल वाली बातें, ये तो कितना भी रंग लें, सोनागाछी की नहीं हो सकती। अभी ये सब चल रहा था कि कुकी ने रट लगाई, जल्दी बाहर चलो, मुझे होटल वापस जाना है। सुमी बोली, अब ये क्या, आर यू मैड, ये कौन सी नई बात? कुकी बोली, अरे पहले बाहर निकलें, ड्राइवर को फ़ोन करें, फास्ट इमरजेंसी कांट वेट, बहुत ज़ोर की मुझे नंबर टू जाना है। सुमी बोली, ये देख, उस दुकान के पीछे जाके कर ले, हम लोग सामने खड़े हो जाएंगे, किसी को नहीं जाने देंगे। कुकी बोली, पागलों, मुझे सूसू नहीं पॉटी आई है, मैं रोक नहीं सकती। सुमी ने ड्राइवर को फ़ोन घुमाया। ड्राइवर बोला, मैडम हम दूर हैं, घूम के आना पड़ेगा, थोड़ा टाइम लगेगा। सुमी बोली, दिस ड्राइवर इज़ मैड यार, क्या क्या बंगाली में बोले जा रहा है, please Cookie you only deal. Cookie ने फ़ोन किया तो बोला, दो मिनट। बाप रे, अंदर का खाया हुआ तो बाहर निकलने के लिए बेताब था। दस मिनट तो दस बरस की तरह थे। कुकी तो कहीं भी बैठना चाहती थी, खड़े रहना भी नामुमकिन था। बाहर एक स्टूल भी नहीं था। अचानक कुकी को एक हाथ से खींचने वाला रिक्शा दिखा। पेट पकड़कर दौड़कर उस पर जाकर बैठ गई। उस समय पॉटी को बाहर निकलने से बचाने का यही एक उपाय लगा। अभी बैठे दस सेकंड भी नहीं हुए थे, उसका मालिक दौड़ता हुआ आया। उरी बाबा एटा की भोदरो लोगों की कोरछेन आमी तो गोरीब मानुष, आमार रिक्शा ओछे आमार माँ, आमा के खावा दे, आपनी की टूटे फेलबेन नामान मैडम। अर्थात ये क्या हो रहा है, भले लोग, आप लोग क्या कर रहे हैं? मैं गरीब आदमी हूँ, मेरा रिक्शा मेरी माँ है, मुझे खाना देता है, इसे क्या तोड़ देंगे? उतरिए मैडम। कुकी ने बंगाली में ही अनुरोध किया, काका बाबू आमार पेटे खूब बेथा खोरचे, एकटू बोसते देन, ड्राइवेर जोन्ने वेट कोरছি, आशुक आमी नामिয়ে যাব, आपना के बोशेर जोन्ने टाका दिए दिচ্ছি। अर्थात काका जी मेरे पेट में बहुत दर्द है, बैठने दीजिए, ड्राइवर का वेट कर रहे हैं, आते ही चले जाएंगे, आपको बैठने का पैसा भी दे देते हैं। ऐसा कह कुकी ने सुमी से उसे बीस रुपए दे देने के लिए कहा। हाथ से खींचने वाला रिक्शा पहली बार देखा, उस पर बैठ भी गई। तभी रिक्शे वाले को एक सवारी दिखी और उसने कुकी को नीचे उतरने को कहा।
बैठने से पॉटी थोड़ी देर के लिए रुक सी गई थी। खड़े होते ही फिर डर लगा कि कहीं कपड़ों में ही तमाशा ना हो जाए। सुमी की खींच चरम सीमा पर पहुंच गई थी। अब तो सोनागाछी का भूत भी उतर गया था और सारा ध्यान इस समस्या से बाहर कैसे निकला जाए इस पर था। सुमी बोली, मुझे मालूम था कि कुकी कभी सुधरेगी नहीं। क्या ज़रूरत थी लंच में भूखों की तरह झपटने की? थोड़ा भी सब्र नहीं। हे भगवान, पॉटी अगर बाहर आ गई तो तुझे यहीं छोड़कर हम लोग ऊबर पकड़कर चले जाएंगे। ऐसा ही था तो एडल्ट डायपर बांधकर क्यों नहीं निकलती? सचमुच कुकी की पूरी ज़िंदगी में पहली बार ऐसा वाकया हो रहा था। बचपन में भी माँ को कभी नहीं कहा कि अम्मा घर चलो पॉटी आई है। नीचे वाले भाग को किसी तरह से उल्टा प्रेशर लगाकर पॉटी को रोक कर रखा था। इस बीच तीनों ने बालों के तिरछे जूड़े को खोल गुलाब के फूलों को बालों से निकाल नीचे फेंका। पीछे से एक मनचला चिल्लाया, की होबे मोदी जी का स्वच्छ भारत? कुकी वहाँ खड़ी खड़ी दिसंबर के महीने में भी पसीने से लथपथ हो रही थी। ड्राइवर भी ट्रैफिक में था और करीब पंद्रह मिनट में आया। वो पंद्रह मिनट जीवन के सबसे कठिन मिनट थे। ड्राइवर के आते ही कुकी दौड़कर सामने की सीट में बैठ गई और दोनों को पीछे बैठने कह कहा, जल्दी होटल वापस चलो, मैं किसी तरह मैनेज करती हूँ। सुमी बोली, सारा प्लान चौपट कर दिया और बड़ी आई है मैनेज करने वाली। ड्राइवर आसपास कोई होटल देखो, हम लोग कॉफ़ी पी लेंगे और ये अपना पेट खाली कर लेगी। ड्राइवर की तो जान सूख गई। वो बेचारा घबरा कर बोला, मेम साहब हम पहले ही बोला एटा भालो जगह नहीं, इधर अच्छा मानुष लोग नहीं, मुसीबत होने सकता, सोती मिथ्ये कोथा बोले नाई। विश्वास करुन एखाने भालो होटेल पावा जाबे ना, आपनार होटल जेते होबे आमार कोथा सुनेन। अर्थात मेम साहब मैं तो पहले ही कह रहा था कि अच्छी जगह नहीं है, यहाँ भले लोग नहीं रहते, मुसीबत हो सकती है। मेरा विश्वास करिए यहाँ कोई अच्छा होटल नहीं मिलेगा। मेरी बात सुनिए, आप लोगों के होटल ही चलते हैं। सुमी बोली, पगला गया है क्या? ये मैडम को जोरों की लेटरीन यानी पैखाना आया है। होटल नहीं ले गया तो तेरी कार सुलभ शौचालय बन जाएगी, फिर धोते रहना। ये मैडम जबकि पनीर पसंदा, मंचूरियन और मशरूम खा के निकली हैं, कार से उसकी खुशबू जाने में महीनों लग जाएंगे। ड्राइवर बोला, ओरे बाबा एरोकम होए, आमार माथा घुरछे, चलो होटल खोजता है। अर्थात बाप रे ऐसा भी होता है, मुझे चक्कर आ रहा है, ठीक है होटल ढूंढते हैं। थोड़ी दूर जाने पर एक पुरानी बिल्डिंग दिखी जिस पर लिखा था फिश होटल। जान में जान आई। कुकी तो किसी हाल में रुक नहीं सकती थी। कार रुकते ही होटल रिसेप्शन की ओर भागी। वहाँ तीन चार दलाल की तरह के लोग बैठे हुए थे। उसने पर्स निकालकर अपना बिजनेस कार्ड उन्हें दिया और कहा, आमरा पार्टीर जोन्ने एकटा हाल खुजची, आफना टैरिफ चाहिए। अर्थात हम पार्टी के लिए एक हॉल ढूंढ रहे हैं, आपका टैरिफ चाहिए।
तब तक दोनों मित्र भी आ गईं और उन्होंने कमान अपने हाथों में ले ली। कुकी ने उन्हें रेस्ट रूम के लिए पूछा, जो उन्हें समझ में नहीं आया तो उसे टॉयलेट बोलना पड़ा। उनमें से एक आदमी बोला, एक फ्लोर ऊपर चढ़, दान मतलब दाहिना जाइए, वहीं है। सारी व्यथाएं यहीं ख़त्म नहीं हो जाती, अभी तो शुरू हुई थीं। कुकी को हर पल लग रहा था कि सब कुछ बाहर आ जाएगा। ऊपर तो पूरी तिलस्मी गुफा सी थी। वो पूरी तरह से डर गई। तब पता चला नारी को अपनी इज्जत हर उम्र में प्यारी होती है। उस अंधेरी गुफा में कोने में जाने पर एक शौचालय दिखा जो बहुत ही गंदा था। किसी तरह मुंह में रुमाल लगा पास पहुंची तो पाया नीचे कई इस्तेमाल किए कंडोम गिरे हुए थे। भाग भी नहीं सकती थी, फ्लश भी काम नहीं कर रहा था। बाहर एक गंदी बाल्टी मग और एक वॉश बेसिन था। किसी तरह मशक्क़त लगा वॉश बेसिन का नल खोला, मग की सहायता से बाल्टी भरी और शौचालय में किसी तरह कपड़े ऊपर कर मल विसर्जन किया। किसी तरह खुद को साफ कर नीचे आई। नीचे शायद एक आदमी दोनों मित्रों को हॉल दिखाने ले गया था। वो सामने रखी टूटी चेयर में बैठ गई। अंदर की कुकी फिर जाग उठी। इतने भयानक एक्सपीरियंस के बाद भी उसने उस दलाल से दिखने वाले आदमी से पूछ लिया, आपके यहाँ रूम्स के क्या रेट हैं? उस आदमी के जवाब ने तो कुकी के होश उड़ा दिए। आप बोलिए आपका क्या रेट है? हम आपको कमरा देगा, खाना देगा और पोइशा भी देगा, कस्टमर भी देगा। आपका जैसा कई मेम साहब इधर आता है, शोप सीक्रेट, कोई जानने वाला नहीं सकेगा। कुकी तो बिना रुके बाहर भागी और जोरों से सांस लेने लगी। उसे देख बाहर खड़े बिल्डिंग के दो वॉचमैन दौड़े आए। क्या हुआ मैडम जी? कुकी झल्लाई, अंदर अच्छा टॉयलेट नहीं है क्या? दोनों शायद बिहार से थे और अंदर वालों से ज़्यादा शातिर थे। उनका जवाब, क्या हुआ रानी, कोई बदमाशी किया क्या? धंधा करने आती है और नखरा दिखाती है। यहाँ आजा, हमारे पास जो चाहिए वो करा देते हैं। पैसा नहीं है पास में ना, पर मज़ा पूरा देंगे। इतनी बड़ी गलत फहमी। खैर गलती तो हमारी ही थी। फिश होटल तो था ही मछलियों को जाल में फंसाने के लिए। तभी फ़ोन की रिंग बजी। कुकी रिसेप्शन पर ही रुकना, हम आ रहे हैं, हमारा काम हो गया। कुकी अब बहुत घबरा रही थी कि अपना बिजनेस कार्ड क्यों दिया। वो होटल के बाहर के दरवाजे पर खड़ी थी जहाँ से रिसेप्शन दिखता था। जैसे ही दोनों दिखे जान में जान आई और उनकी तरफ लपकी। सुमी ने मोर्चा संभाला था। थैंक यू सर, हम जैसा होगा आपको इन्फॉर्म करेंगे। जल्दी से तीनों बाहर आईं। सुमी ने कुकी को मैसेज किया, no discussion in front of driver. सीधे होटल पहुंचकर दम लिया। होटल पहुंचकर कुकी का मन किया चिल्ला चिल्ला कर रोए। ऐसी गलतफहमी तो ज़िंदगी में कभी किसी को नहीं हुई थी। कॉलेज के ज़माने में भी ये तीनों कभी भी फास्ट गर्ल नहीं मानी गई और आज उसकी वजह से उन तीनों को उस गलतफहमी का शिकार होना पड़ेगा। तीनों अपने अपने शहरों की जानी मानी हस्तियां और एक छोटी सी चाहत कि सोनागाछी चला जाए, उनकी ज़िंदगी देखी जाए, उस पर कुछ बौद्धिक डिस्कशन ने उन्हें कहाँ पहुँचा दिया।
उस पर से बाकायदा नाम पता लिखा बिजनेस कार्ड जो उनके पास था। सेल फोन की घंटी उसे डरा रही थी कि कहीं फिश होटल की कॉल तो नहीं है। वो तो सुमी और नीलू की ग्रिलिंग का उसे पता नहीं, ना ही उसने अपना एक्सपीरियंस उनसे शेयर किया, क्योंकि इतना डर जो गए थे। और तो और उस ड्राइवर जो राहुल के दोस्त का था ने अपने मालिक को तो कहीं सोना गाछी, हाथी बागान और फिश होटल की बात तो नहीं बता दी। तीनों बहुत डरे हुए थे। उस पर तैयार होकर आज संगीत और कल शादी भी अटेंड करनी थी। कुकी जब रिसेप्शन पर अपने दोनों दोस्तों की राह देख रही थी, तभी वहाँ दो भद्र पुरुष उसे होटल से बाहर निकलते हुए दिखे थे और उन्होंने भी उसे बड़े ध्यान से देखा था। पूरी शाम मायूसी छाई रही। नीचे से फ़ोन पर फ़ोन आ रहे थे कि जल्दी संगीत के लिए हाजिरी लगाई जाए। सब लोग उन तीनों का बेसब्री से नीचे इंतज़ार कर रहे थे। तीनों उस पूरे ग्रुप की जान जो थी। सारी बुरी सोच को पीछे झटक कर तीनों तैयार हुए। इस अवसर के लिए बनाए गए फ्लोर लेंथ गाउन पहने और चेहरे की रंगाई पुताई की। दोपहर और रात के गेटअप में ज़मीन और आसमान का फ़र्क था। ये तीनों सचमुच अप्सराएं दिख रही थीं। उम्र तो ना जाने कहाँ गायब। मन की सारी परेशानियों को झटक तीनों नीचे उतरी। संगीत के लिए हॉल बहुत ही अच्छे तरीके से फूलों से सजा हुआ था। दूल्हा दुल्हन तो परी कथाओं के राजकुमार और राजकुमारी लग रहे थे। माहौल देख तीनों का डर छूमंतर हो गया। एक एक करके एक परफॉर्मेंस होते जा रहे थे। इन लोगों ने भी माई रे माई मुडेर पे तेरी पर एक डांस तैयार किया था। इनकी बारी आने के पहले केतकी ने महसूस किया कि एक तीखी नज़र उसका पीछा कर रही है। ध्यान से देखने पर पैरों तले ज़मीन खिसक गई। ये वही महाशय थे जिन्होंने उसे फिश होटल पर देखा था। गनीमत सुमी और नीलू को उन्होंने नहीं देखा। ये महाशय बड़ी याचना में नज़रों से कुकी को देख रहे थे। कुकी उम्र की इस ढलान पर भी बार बार अपने सीने को शॉल से ढकने की अथक कोशिश कर रही थी और सुमी बार बार शॉल को झटक कर उसे डांट रही थी। इतने सुंदर फ्लोर गाउन का शो क्यों बिगाड़ रही है और इतना ढकने की क्या कोशिश कर रही है तू? इधर शायद वो महाशय सोच रहे थे कि सुबह और रात में इतना फर्क, अब ये भद्र जामा क्यों? एक दो बार आकर उन्होंने कुकी को अपनी कोहनी से कोंच कर छेड़ने की कोशिश भी की। उनकी आंखें लगातार कुकी को देख रही थीं। कुकी चुपचाप अपनी आंखें झुकाए बैठी थी। किससे शर्मा रही है? अरे मैडम, आपकी नहीं आपके बेटे की शादी हो रही है। सासू माँ है हम सब, प्लीज़ ये नाटक बंद कर, सबका मजा खराब ना कर मेरी माता। कुकी समझ ही नहीं पा रही थी कि क्या करे। फिर उसने वही सुबह वाली इमरजेंसी का बहाना किया। इस बार पॉटी नहीं, कै यानी वॉमिटिंग का। सुमी फिर चिल्लाई, बाप रे, इसका कुछ नहीं हो सकता। शादी में आई है या हगने मूतने? अब क्या फिर फिश होटल जाएगी उल्टी करने?
कुकी उसके हाथ से रूम की चाबी ले रूम की ओर भागी। उसके पीछे सुमी और नीलू भी आए। कमरे में पहुंच के डर के मारे कुकी ने जो थोड़ा बहुत खाया था सब उगल दिया। उसकी सांस भी जोरों से चल रही थी। अब सुमी और नीलू भी परेशान हो गए थे। सुबह जम के पॉटी और अब जम के उल्टी से कुकी बड़ी कमज़ोर लग रही थी। ऊपर से नीचे पसीने पसीने हो गई कुकी को देख दोनों सहेलियों को भी पसीना आ गया। इधर मजनू महाशय अपनी छमक छल्लो यानी कुकी को एड़ी चोटी का जोर लगाकर ढूंढ रहे थे। उन्हें लग रहा था उनसे पहले तो कोई मनचला चिड़िया को नहीं उड़ा ले गया। परेशानी ये थी कि वो किसी से पूछ भी नहीं सकते थे। इधर सुमी परेशान से नरेश के पास पहुंची और कुकी की तबीयत खराब होने की बात बताई। उसे खुद भी बहुत एसिडिटी हो रही थी। तुरंत उनके कमरे में आया। कुकी काफ़ी बीमार से दिख रही थी, उसे भी खराब लगा और उसने लड़की के पिता को फ़ोन कर एक डॉक्टर की मांग की। लड़की के पिता ने बताया कि संगीत में उनका एक मित्र आया है जो पेशे से डॉक्टर है, उसे लेकर वो भी कुकी के कमरे में पहुंचे। डॉक्टर को देखकर कुकी तो जोर जोर से चिल्लाने लगी, नहीं नहीं मैं बिल्कुल ठीक हूँ, प्लीज़ आप सब संगीत में जाइए, मेरे लिए आप लोगों को अपना प्रोग्राम ख़राब करने की ज़रूरत नहीं है। लड़की के पिता ने डॉक्टर से बंगाली में कहा, डॉक्टर बाबू आप ना के मैडमेर काछे थाकते होबे, आमरा फंक्शने आছি, जोदी दरकार होए डेके नेन। अर्थात डॉक्टर साहब आपको मैडम के पास रहना होगा, हम लोग फंक्शन में जा रहे हैं, यदि ज़रूरत पड़े तो बुला लीजिएगा। बाप रे, कुकी को तो काटो तो खून नहीं। डॉक्टर बाबू ही तो मनचले थे जिनकी वजह से उसे उल्टी हुई थी। कुकी झट खड़ी हो गई और चिल्लाने लगी, मैं एकदम ठीक हूँ, चलो संगीत में चलते हैं, मैं कोने में बैठ जाऊंगी। इसके बाद नरेश ने कहा, अरे डॉक्टर बाबू, ये हमारी फ्रेंड केतकी, चेन्नई की पेज थ्री लेडी, इनके पति हैं Rahul Dholakia, very senior advocate of Chennai, बहुत दिनों सुप्रीम कोर्ट में भी थे और मैम भी एंटरप्रेन्योर हैं, इनका एनजीओ भी अंडर प्रिविलेज्ड लेडीज़ के लिए काम करता है। अब मुंह फाड़ने की बारी डॉक्टर बाबू की थी। ये ठरकी बाबू फिश होटल और केतकी का लिंक समझ ही नहीं पा रहे थे। राहुल का नाम तो सभी जानते थे, उस पर से उसकी बीबी को कोहनी मारना और बुरी दृष्टि डालना। अब तो डरने की बारी डॉक्टर बाबू की थी। कुकी नरेश की बात से थोड़ी आश्वस्त हुई और घबराहट भी कम हुई। सब लोग एक साथ नीचे आए और सबने मिलकर खूब धमाल मचाया। तीनों सहेलियों ने अपनी जगह पर ही खड़े होकर खूब डांस किया। कुकी ने तो लगभग समा ही बांध दिया। अभी तक इधर उधर डोल रहे डॉक्टर बाबू डर के मारे पीछे जाकर बैठ गए। कुकी ने भी सोचा वो क्यों उनकी गलतफहमी दूर करे, वो खुद भी तो डॉक्टर उस पर से प्रॉपर कलकत्ता का होते हुए फिश होटल गया था, उसका क्या। कुकी और फिश होटल तो एक एक्सीडेंट, पर डॉक्टर बाबू तो जानबूझकर गए थे। लंबी लंबी सांस ले कुकी ने सारी नेगेटिव सोचों को निकाल फेंका और मस्ती में लग गई। रात को राहुल का फ़ोन आया और how are you sweetheart, कहाँ कहाँ गई? Victoria Memorial, it's one of it of its own kind marvellous.
और काली मंदिर? अरे यार, science city, Howrah bridge, you must see, nothing like Cal. Cookie की तो डर के मारे घिग्गी बंद गई। राहुल सेंट जेवियर्स और उसके बाद प्रेसिडेंसी कलकत्ता से ही पढ़े हुए हैं, झूठ भी नहीं बोल सकती। कहीं उसके फिश होटल की बात ड्राइवर ने राहुल के दोस्त को बता दी तो? फिर राहुल की आवाज़, क्या हुआ, चुप क्यों हो डार्लिंग, मन नहीं लगा मेरे बिना? बोलो तो, मेरी कुकी बिल्कुल चुप अच्छी नहीं लगती। बेटा भी कंप्लेन कर रहा है मम्मू को क्या हो गया है, कोई खबर नहीं, this is not of her kind. अभी तक तो दस कॉल आ जाते, या तो मम्मू बहुत बिजी हैं या फिर परेशान। बोलो क्या परेशानी है? कुकी धीरे से बोली, ना ऐसी कोई बात नहीं, सब ठीक है, दोस्तों में ऐसी मशगूल हुई कि सब भूल गई। सॉरी, बेटू को बता देना I am all right. ठीक है, अभी डांस के बाद बहुत थकी हुई हूँ, कल बात करेंगे। रात भर सपने में उस डॉक्टर बाबू को अपनी ओर झपटते हुए पाया। सुबह जब उठी तो सुमी को अपने सिर के पास पाया। ये सोना गाछी की शान उठ, ग्राहक इंतजार में है, उठिए और मुजरा करिए मोहतरमा। इसके बाद वो जोर जोर से गाने लगी, दिल चीज़ क्या है आप मेरी जान लीजिए, बस एक बार मेरा कहा मान लीजिए। बस फिर क्या था, किसी तरह नॉर्मल हुई कुकी फिर झटके खाने लगी और डर के मारे कांपने लगी। उसने फिर डरते डरते सुमी और नीलू को बताया कि उस मनचले डॉक्टर ने उसे फिश होटल में देख लिया था, जब वो रिसेप्शन पर उन दोनों का इंतज़ार कर रही थी। यहाँ उसने कुकी को पहचान लिया और कल रात संगीत में उस डॉक्टर ने उसे तंग भी किया। अब सुमी ने मोर्चा संभाल कुकी को जोर से डांटा, तो कल क्या मुंह में ले चिपका के बैठी थी? बाप रे, लड़की से औरत बन गई है पर जरा भी अकल नहीं, अभी भी कमसिन कन्या जैसे बिहेव करती है। वो क्या तेरी इज्जत उतार लेगा? और कौन सा तो धंधा करने गई थी फिश होटल में जो डर के मारे कांप रही है। सुमी ने तुरंत नरेश को फ़ोन लगाकर रूम में बुलाया और सारी बात बताई। नरेश का तो हंस हंस कर बुरा हाल हो गया। उसने कुकी को गले लगाकर उसका सिर थपथपाया और कहा, ईस्ट और west, our Cookie is the best, let her be like what is she is. चलो अब तुम लोग इसे संभालो और मैं मनचले डॉक्टर की गलतफहमी भी दूर करता हूँ और साथ में खबर भी लेता हूँ। कुकी स्माइल, बी ब्रेव। शाम को शादी में सबने काफ़ी इंजॉय किया और तो और कुकी भी काफ़ी नॉर्मल हो गई थी। डॉक्टर बाबू शायद अपनी हरकतों की वजह से डर गए थे, इससे पूरी शादी में नदारद रहे। नरेश ज़रूर बीच बीच में आकर कुकी को छेड़कर चला जा रहा था। इस कलकत्ता ट्रिप को महीनों बीत गए हैं, लेकिन अभी भी कभी कुकी के फ़ोन की घंटी बजती है तो कुकी डर जाती है कि कहीं फ़िश होटल से तो फ़ोन नहीं है, अपना बिजनेस कार्ड जो वहाँ छोड़ आई थी। अभी आप सुन रहे थे डॉक्टर संगीता झा जी की लिखी हुई एक हल्की फुल्की सी कहानी जो एक गलतफहमी पर आधारित थी। कहानी आपको कैसी लगी निसंकोच होकर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो, मंगलमय हो।